नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं target crack exam. दोस्तों RRB NTPC परीक्षा के 8 जनवरी 2021 को हुए दोनों शिफ्ट के करंट अफेयर, जीके और जीएस के टोटल जितने भी क्वेश्चन थे उनमें से दोस्तों मैक्सिमम क्वेश्चन का कलेक्शन मैं आपके सामने लेके आ चुका हूं। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, आपको यहाँ पे सारे के सारे क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए देर नहीं करते फिर वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर प्रेस करिएगा ताकि वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। वीडियो अच्छी लगे इसको लाइक करके अपने दोस्तों में जरूर शेयर करिएगा। इस वीडियो का आपको पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से मिल जाएगा, वहां से आप इसको जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। बट दोस्तों वीडियो पूरा देखिएगा, अदरवाइज बहुत सारे ऐसे पॉइंट है जो यहाँ पे डिस्कस करने वाले आपसे स्किप हो जाएंगे पीडीएफ के चक्कर में। दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन था, भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो दोस्तों ये मुख्य न्यायाधीश हैं शरद अरविंद बोबड़े, जो कि दोस्तों सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 1907 का कांग्रेस अधिवेशन कहाँ हुआ था? दोस्तों कांग्रेस अधिवेशन हुआ था सूरत में, जिसकी अध्यक्षता की थी दोस्तों रास बिहारी घोष ने। दोस्तों इसको थोड़ा सा ट्रिक से याद करिएगा, इस टाइम पे एक तरह से हम बोले तो कांग्रेस को नज़र लग गई थी। तो दोस्तों नज़र कब किसको लगती थी? इसकी सूरत अच्छी होती है। दोस्तों सूरत में हुआ था, इसको नज़र लग गई और यहाँ पे क्या हुआ, उससे वजह से नज़र लगने की वजह से जो गरम दल और नरम दल था, इस दो भाग में कांग्रेस डिवाइड हो गया। जो कि दोस्तों ये अगर हम अधिवेशन की बात करें तो आपका तेईसवां अधिवेशन था। अगर हम इसके बाद में एक और पॉइंट की बात कर लें तो दोस्तों आपके 1916 जो कि दोस्तों इकतीसवां अधिवेशन था, जिसकी अध्यक्षता मजुमदार जी ने की थी। तो दोस्तों म से मजुमदार और म से मजा आ गया उस टाइम पे, जब फिर से गरम दल और नरम दल के बीच में समझौता हो गया। तो इन दोनों चीज़ों को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे पहले भारतीय तिरंगा झंडा भारत की धरती पर कहाँ फहराया गया था? तो भारत के बाहर कहाँ फहराया गया था? दोस्तों भारत के बाहर फहराया गया था स्टटगार्ट नगर, जर्मनी, 22 अगस्त 1907 को मैड-, मैडम भिकाजी कामा द्वारा। तो इस चीज़ को लास्ट ईयर भी पूछा था कि आपका भारत का झंडा कहाँ फहराया गया था, जो कि इंडिया में पूछा था। नेक्स्ट था आपका नाट्य शास्त्र पुस्तक के लेखक कौन है? दोस्तों है भरत मुनि। तमाशा नृत्य शैली का संबंध किस राज्य से है? दोस्तों ये महाराष्ट्र से है। इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ है? दोस्तों इंटरपोल का मुख्यालय है लॉयन, फ्रांस में। इंटरपोल का अगर हम बात करें फुल फॉर्म होता है international criminal police organisation. Next question, विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन सी है? दोस्तों यह है आपका सुपीरियर झील। नेक्स्ट क्वेश्चन था, भारत में पहली यात्री ट्रेन कहाँ से कहाँ तक चली थी? तो दोस्तों आपकी चली थी बोरीबंदर, जो कि मुंबई में है, से थाने, आपकी जो टोटल 34 किलोमीटर, और ये चली थी दोस्तों 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को। अगर हम बात कर लेते हैं विश्व की प्रथम रेल, दोस्तों ये 1825 में चली थी इंग्लैंड में।
नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका फोर्ट्रॉन का फुल फॉर्म क्या है? दोस्तों इसका फुल फॉर्म होता है फार्मूला ट्रांसलेशन। इसकी हम बात करें डिजाइन बाई था दोस्तों जॉन बैकस, जो कि दोस्तों 1957 में थे और डेवलपर थे दोस्तों John Backus and IBM. Next question था आपका अंशुला कांत जो विश्व बैंक की एमडी बनी है वह पहले किस बैंक की एमडी रह चुकी हैं? तो दोस्तों वह एसबीआई की एमडी रह चुकी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक Chevalier de l'Ordre National de la Legion d'Honneur ISRO के किस अध्यक्ष को दिया गया है? दोस्तों आपको दिया गया है ए एस किरण कुमार जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ICC T twenty world cup 2007 की विजेता टीम कौन सी है? दोस्तों इसकी विजेता टीम है आपकी भारत, और अगर हम उप विजेता की बात कर लें तो उप विजेता आपकी पाकिस्तान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है 28 फरवरी को। और अगर हम बात कर लेते हैं विश्व विज्ञान दिवस का, तो दोस्तों विश्व विज्ञान दिवस मनाया जाता है 10 नवंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका डब्ल्यू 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 के फाउंडर कौन है? तो दोस्तों डब्ल्यू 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 के फाउंडर है आपका Tim Berners Lee. Aditya L one क्या है? दोस्तों आदित्य एल वन भारत का सूर्य मिशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सार्वजनिक पदों पर समानता का अनु अधिकार किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो दोस्तों यार संबंधित है अनुच्छेद 16 से। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका W T O ministerial conference M C eleven कहाँ आयोजित हुआ? तो दोस्तों ये आपका आयोजित हुआ है ब्यूनोस एयरेस अर्जेंटीना में दोस्तों दिसंबर 2017 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जॉनबिल मेला किस राज्य में मनाया जाता है? तो दोस्तों ये मनाया जाता है असम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संगठन आसियान का स्थापना स्थापक सदस्य देश कौन सा है? दोस्तों इसमें बात करें सदस्य देश आपके टोटल 10 हैं, जिसके हम दोस्तों स्थापक की बात करें सदस्य तो थाईलैंड, इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस और सिंगापुर थे। साथ में दोस्तों मुख्यालय की बात करें जकार्ता आपके इंडोनेशिया मुख्यालय है और महासचिव हैं इस टाइम पे लिम जॉक हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका विरूपाक्ष मंदिर किस भगवान को समर्पित है? तो दोस्तों ये समर्पित है लॉर्ड विरूपक्ष पक्ष, जो कि जो कि आपके दोस्तों शिव जी का ही नाम है और दोस्तों ये स्थित है हम्पी कर्नाटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका उत्तराखंड में नमामि गंगे प्रोजेक्ट हेतु दस हजार रुद्राक्ष के वृक्षारोपण का एक प्रोजेक्ट शुरू करने के लिए किसके बीच एमओयू हुआ है? तो दोस्तों आप देख सकते हैं एमओयू से भी क्वेश्चन पूछे जाने लगे हैं, तो इसको भी आप लोग कवर कर लीजिएगा। करेक्ट आंसर होगा दोस्तों आपका एनएमसीजी ने उत्तराखंड के दस हजार रुद्राक्षों के वृक्षारोपण का एक प्रोजेक्ट के लिए इनटेक और एचसीएल फाउंडेशन के साथ समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीपी के नियंत्रण के लिए आयुर्वेदिक मेडिसिन क्या है? तो दोस्तों ये मेडिसिन है आपका सर्पगंधा, जो कि दोस्तों जामुन और तुलसी, ये तीन आपकी मेडिसिन यूज होती है बीपी के नियंत्रण के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस नदी में नदी डॉल्फिन पाई जाती है? तो दोस्तों ये पाई जाती है, डिपेंड करेगा ऑप्शन के ऊपर। वैसे जो पेपर में था ऑप्शन वो था आपका दोस्तों गंगा नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्लोरोफ्लोरोकार्बन कौन मुक्त करता है? दोस्तों मुक्त करता है रेफ्रिजरेटर, एसी। अगर हम बात करें दोस्तों इससे रिलेटेड आपका आ जाएगा ओजोन पर संरक्षण के लिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आपकी दोस्तों साइन कब किया गया था? 26 अगस्त 1927 को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका था दोस्तों, आरबीआई ने कैश लाइट सोसाइटी हेतु भुगतान प्रणाली के लिए कौन सा विजन जारी किया है? दोस्तों विजन twenty one, twenty, vision twenty twenty one. विश्व बैंक के अध्यक्ष कौन है? दोस्तों अध्यक्ष है आपका डेविड मालपास, जो कि दोस्तों तेरहवें प्रेसिडेंट हैं। और दोस्तों इसकी हम बात करें मुख्यालय की, तो मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी और स्थापना दोस्तों हुई थी आपकी जुलाई 1944 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय उद्योग परिसंघ सीआईआई के अध्यक्ष कौन है? दोस्तों अध्यक्ष हैं उदय कोटक। महासचिव की बात करें चंद्रजीत बनर्जी, मुख्यालय है आपका नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वरीयता वरीयता क्रम से दूसरे सर्वोच्च व्यक्ति कौन है? तो दोस्तों दूसरे सर्वोच्च व्यक्ति होते हैं आपके वाइस प्रेसिडेंट, जो कि दोस्तों इस टाइम पे है वेंकैया नायडू। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस राज्य में सबसे से थर्मल ऊर्जा उत्पादन होता है? सबसे ज़्यादा थर्मल ऊर्जा उत्पादन होता है दोस्तों सबसे ज़्यादा होता है महाराष्ट्र में। अगर हम बात कर लेंगे सोलर ऊर्जा का तो वो होता है गुजरात में। और दोस्तों हम विंड एनर्जी की बात कर लें तो विंड एनर्जी आपकी होती है तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, रिसर्च रिएक्टर के का नाम क्या है कि जिसे भाभा अनु भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा परीक्षण किया गया है? दोस्तों बहुत सारे हैं, इसमें से कुछ मेन नाम है आपका Apsara, circus, Kamini, Purnima one, Purnima two, Zarlina. Next question है आपका, फ्रेडरिक्स विलियम्स स्टीवेंस द्वारा डिजाइन किया हुआ स्थल कौन सा है? दोस्तों ये आपका स्थल है विक्टोरिया टर्मिनल बॉम्बे, जिसको दोस्तों यहाँ पे छत्रपति शिवाजी टर्मिनल मुंबई भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सबसे ज़्यादा कोयला भंड का भंडार किस राज्य में है? तो दोस्तों सबसे ज़्यादा कोयला का भंडार आपका झारखंड में है। अगर हम बात करें मुख्य कोयला उत्पादन खान आपका यहाँ पे झरिया है। और दोस्तों सबसे ज़्यादा कोयला उत्पादन में दोस्तों छत्तीसगढ़ है। दोस्तों भंडार आपका झारखंड में और दोस्तों उत्पादन छत्तीसगढ़ में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कौन सा संक्रामक रोग नहीं है? दोस्तों ऑप्शन में जो था वो बीपी था, जो कि ब्लड प्रेशर या कोई संक्रामक रोग नहीं है। ग्लूकोज किसमें विखंडित होता है? दोस्तों ग्लूकोज होता है पेट्रोएट मॉलिक्यूल्स में।
नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका दोस्तों कोबोल का फुल फॉर्म। दोस्तों कोबोल का फुल फॉर्म होता है common business oriented language. Next question है आपका एम एस एक्सेल में सेल को एडिट करने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो दोस्तों अगर हम बात करें शॉर्टकट कुंजी की तो एफ टू होती है, या फिर दोस्तों अगर हम बात करें डबल क्लिक करेंगे सेल पे तो भी एडिट का ऑप्शन आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 1920 में असहयोग आंदोलन के साथ और कौन सा आंदोलन हुआ था? दोस्तों 1920 में हुआ था खिलाफत आंदोलन। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो दोस्तों राजनीतिक गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले। कैलाश सत्यार्थी ने कौन से आंदोलन का नेतृत्व किया था? दोस्तों नेतृत्व किया था आपका बचपन बचाओ आंदोलन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखने को मिला दोस्तों सत्रहवां railway जोन कौन सा है? दोस्तों यहाँ पे जोन है, इसको आप जोन कर लीजिएगा। दोस्तों सत्रहवां railway जोन है आपका मेट्रो railway कोलकाता। अगर हम बात करें दोस्तों अठारहवें की, दोस्तों अठारहवां है आपका साउथ कोस्ट railway, जिसका दोस्तों मुख्यालय है विशाखापट्टनम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका प्रथम न्यूक्लियर परीक्षण का कोड नाम क्या था? दोस्तों कोड नाम था इसका स्माइलिंग बुद्धा, जो कि दोस्तों 18 मई 1974 को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन था द्रविड़ शैली निर्मित स्थल कौन सा है? दोस्तों कुछ है स्थल जिसकी बात करें तो दोस्तों नर्थमलाई में चलेश्वर मंदिर हो गया, कोरंगनाथ मंदिर हो गया, तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर हो गया, ये सारे दोस्तों द्रविड़ शैली से निर्मित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका दोस्तों यूनिसेफ के सबसे युवा गुडविल एम्बेसडर कौन है? दोस्तों गुड सबसे युवा की बात करें दोस्तों वह मेल बॉबी ब्राउन, जो कि दोस्तों चौदह साल की एज है, दो हज़ार अठारह में ये ब्रांड आपके गुडविल एम्बेसडर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है उसका दोस्तों 2019 आईएसएसएफ वर्ल्ड कप में 10 मीटर एयर राइफल के गोल्ड मेडल किसने जीता? दोस्तों ये जीता है आपका अपूर्वी चंदेला ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको दोस्तों लिटमस किस पौधे से प्राप्त होता है? दोस्तों लिटमस प्राप्त होता है आपका लिचेन से। गति का नियम किसने दिया था? दोस्तों गति का नियम दिया था न्यूटन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों फिजिक्स से था आपका, यदि द्रव्यमान चौदह के जी और वेग दो मीटर प्रति सेकंड है तो इसका संवेग क्या होगा? दोस्तों कल संवेग का क्वेश्चन फॉर्मूला पूछा था, आज दोस्तों यहाँ पे उसके न्यूमेरिकल दे दिया, P equal to M V होता है, तो इसलिए दोस्तों मोमेंटम हो जाएगा आपका ट्वेंटी एट किलोग्राम प्रति सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका पवन ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? दोस्तों पवन ऊर्जा का भी मैं आपसे ऊपर डिस्कस किया हूँ, सबसे ज़्यादा उत्पादक तमिलनाडु में होता है। और दोस्तों अगर हम दूसरे नंबर पर बात करें तो आपका गुजरात हो जाएगा। भेल का फुल फॉर्म पूछा है दोस्तों, Bharat heavy electrical limited. Next question था आपका दोस्तों पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स में बड़े राज्यों की श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ राज्य कौन सा है? दोस्तों हम सर्वश्रेष्ठ की बात करें, सर्वश्रेष्ठ हो जाएगा आपका केरल, दूसरे नंबर पर हो जाएगा तमिलनाडु, तीसरे पे आंध्र प्रदेश और दोस्तों सबसे निचले पायदान पे आपका उत्तर प्रदेश है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपको देखने को मिला था, बौद्ध धर्म से संबंधित नियम किस ग्रंथ में है? तो दोस्तों यह आपका नियम है त्रिपिटक में, आपको दोस्तों दोस्तों विनय पिटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मानव विकास सूचकांक 2019 में भारत की रैंक क्या है? तो दोस्तों भारत की रैंक है एक सौ उनतीसवीं। 2020 की बात करें तो एक सौ इकतीसवीं। और दोस्तों 2019 और 2020 में लगातार दोनों बार दोस्तों नॉर्वे ने टॉप किया है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 2019 में अंतिम व्हाइट टाइगर की मौत हो गई, उसका नाम क्या था? तो दोस्तों उसका नाम था बाजीराव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मई 2020 में किस चक्रवात ने उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में तबाही मचाई थी? तो दोस्तों ये मचाई थी अम्फान चक्रवात ने। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, खेती के लिए सबसे अधिक रासायनिक उर्वरक खपत प्रति हेक्टेयर किस राज्य में हो है? तो दोस्तों ये पंजाब में है, 144 केजी प्रति हेक्टेयर। नेक्स्ट क्वेश्चन था दोस्तों आपका, विश्व का सबसे लंबा railway मार्ग कौन सा है? तो दोस्तों ये आपका ट्रांस साइबेरियन railway दोस्तों नौ हज़ार दो सौ नवासी किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दोस्तों, फादर ऑफ कंप्यूटर दोस्तों चार्ल्स बैबेज। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 में दूसरा सबसे स्वच्छ शहर कौन सा है? तो दोस्तों दूसरा है आपका सूरत गुजरात में। अगर हम पहले की बात करें दोस्तों पहला आपका इंदौर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय ध्वज संहिता 2020 के अनुसार विश्व के सभी ध्वजों के साथ हमारे झंडे की स्थिति किस जगह होनी चाहिए? दोस्तों हमारे देश में अगर कोई भी झंडा किसी और देश के साथ हमारा झंडा फहरेगा तो उसके दोस्तों हमेशा पोजीशन पहला होगा, हाइट भी सबसे ज़्यादा होगा। इन सभी चीज़ों को ध्यान रखिएगा। संहिता कौन सी है दोस्तों? 2002। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका दोस्तों, नवंबर 2020 में किस आईएनएस पनडुब्बी को शामिल किया गया था? तो दोस्तों इसको शामिल किया गया था वजीर, जो कि दोस्तों स्कॉर्पियंस क्लास की पांचवी पनडुब्बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सी गैस आवश्यक है? तो दोस्तों आवश्यक है आपका carbon dioxide CO2। Next question था आपका, भारत के 17 वर्षीय छात्र द्वारा बनाए गए किस उपग्रह को हाल ही में नासा ने लॉन्च किया है? तो दोस्तों ये लॉन्च किया है रमन सैट 2 को। अब असम में सबसे पुराना तेल कुआं कौन सा है? तो दोस्तों आपका डिगबोई। नेक्स्ट क्वेश्चन था दोस्तों, मुंशी प्रेमचंद्र द्वारा रचित उपन्यास कौन सा है? तो दोस्तों बहुत सारे उपन्यास है, ऑप्शन पर डिपेंड करेगा। एग्जाम्पल के लिए रंगभूमि, निर्मला, गबन, कर्मभूमि, गोदान, सेवा सदन, प्रेमाश्रय। तो दोस्तों ये रही आज के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे उन सभी के कलेक्शन। आई होप आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा। वीडियो का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अपने अगले सेशन में, तब तक अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। बाय।